हेलो एवरीवन, आज के इस video में हम बनाएंगे ये design. ये design बनाना सबसे आसान है, ओनली एक ब्लॉक बनाना है, इसी से हमारा पूरा design बन जाएगा। Design बनाना शुरू करते हैं। Design बनाने के लिए हमें ये कपड़ा चाहिए। तो कपड़े की मैंने कटिंग कर ली है। दो पीस हैं कपड़े के, ये दो कलर में है और ये वाइट कलर के हैं, दो पीस हैं। ये भी सारे पीसेस सेम साइज के हैं। ये पीसेस मेजरमेंट में है साढ़े छः इंच और यहाँ से भी साढ़े छः इंच है। इन्हीं पीसेस से design बनाना है। तो ये पीस है, इनको इस तरह से रखेंगे और इसके ऊपर ये वाइट पीस रख लेंगे। इसके हमें हाफ ट्रायंगल रेडी करने हैं। तो सारे पीसेस को इस तरह से रख लिया है, ये डबल करके रख दिए हैं दोनों पीसेस। अब यहाँ से हमें यहाँ से यहाँ तक लाइन लगा लेनी है। इसके बाद जितना हम सिलाई के लिए रखते हैं कपड़ा उतना हमें रख के यहाँ पर एक और लाइन लगा देनी है और इसी तरह इस साइड में भी लगा देनी है। ये पीस है, इसके ऊपर भी इसी तरह मार्किंग कर लेंगे जैसे हमने इसके ऊपर की है। मार्किंग हो गई है। अब सिलाई करनी है। साइड की लाइन है, यहाँ पर सिलाई कर देंगे। ये भी इसी तरह करेंगे। तो यहाँ पर सिलाई लग गई है। अब सेंटर की जो लाइन है इसे कट कर लेना है। ये भी इसी तरह कट कर लेंगे। ये चार पीस बन गए हैं। अब यहाँ पर हमें प्रेस कर लेनी है। पहले इस तरह से करनी है, उसके बाद इस पीस को ऐसे टर्न करना है और ऐसे प्रेस कर लेंगे सारे पीसेस। तो प्रेस करके रेडी हो गए हैं सारे पीस। अब प्रेस करने के बाद ये कॉर्नर से इस तरह निकल आते हैं, इनको कट करके बराबर कर लेना है। बाकी पीस भी इसी तरह रेडी कर लेंगे। चारों पीसेस रेडी हो गए हैं। अब ये पीस है, इसे हमें इस तरह से रखना है। ये दूसरा पीस है, इसे हमें इस तरह से रखना है। ये देखिए हमारा इस तरह से आना चाहिए, वाइट इधर आना चाहिए और ये वाइट इधर आना चाहिए। दोनों इस तरह से ऐसे रखने हैं। दोनों की सिलाई है एकदम बराबर आनी चाहिए यहाँ पर। तो इस तरह से सेट करके रख लेंगे। ये क्या मैं मल्टी कलर का बना रही हूँ, इस तरह से रखेंगे। अगर आपको एक ही कलर का बनाना है तो आप जैसे ये कलर के दोनों पीस होंगे तो इसी तरह हमें ये लगाने हैं, तो हमारा एक ही कलर का बनेगा। तो इस तरह बनाने हैं तो मल्टी कलर का बन जाए। अब यहाँ पर हमें इस तरह से रख लेनी है स्केल और यहाँ से ये मार्किंग कर लेनी है। इसके बाद यहाँ पर जितना सिलाई के लिए रखते हैं उतना रख के मार्किंग कर लेंगे। इस साइड में भी इसी तरह मार्किंग कर लेनी है। यहाँ पर मैंने मार्किंग कर दी है। इस तरह से देख लेना है, ये दोनों सिलाइयाँ बराबर आनी चाहिए यहाँ पर, तभी यहाँ पर कॉर्नर से कॉर्नर बराबर आएगा। इसी तरह से यहाँ पर मार्किंग कर लेनी है। इसके बाद हमें ये साइड की जो मार्किंग की है यहाँ पर सिलाई लगा देनी है। ये भी इसी तरह लगाएंगे। सिलाई लगाने के बाद सेंटर की लाइन है, इसे कट कर लेना है। इसी तरह ये भी कट कर लेंगे।
प्रेस करनी है, यहाँ पर ऐसे प्रेस करेंगे और इसके बाद इस पीस को ऐसे टर्न करना है और इस तरह से प्रेस कर लेनी है अच्छे से सारे पीसेस के ऊपर। प्रेस करने के बाद यहाँ से ये कॉर्नर से इनको कट कर लेना है बराबर करके, सारे इसी तरह कट कर लेंगे। ये बन गए हैं चार पीसेस। अब देखिए ये कॉर्नर से कॉर्नर एकदम बराबर आए हैं। तो ये पीस बन के रेडी हुआ है साढ़े पाँच इंच, यहाँ से भी साढ़े पाँच इंच है। तो इस पीस को हमें जैसे थोड़ा थोड़ा अगर आगे पीछे है कपड़ा तो उसे बराबर करके कट कर लेना है। साढ़े पाँच इंच से रेडी करना है। जो भी एक्स्ट्रा है दोनों साइड बराबर लेके इस तरह से मार्किंग कर लेनी है चारों ओर से, और जो भी एक्स्ट्रा है उसे हमें कट कर लेना है। चारों ओर से साढ़े पाँच इंच का पीस रहना चाहिए। एक साइड से नहीं कट करना, कट करना है दोनों साइडों से। अगर एक से किया तो ये छोटा हो जाएगा और ये बड़ा हो जाएगा, ये ध्यान रखना है यहाँ पर। तो ये पीस रेडी हो गया है। तो बहुत सारे पीसेस मैंने बना लिए हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर मैंने मल्टी कलर के भी बनाए हुए हैं, जैसे कोई भी कितने भी कलर का आप बना सकते हो। अगर एक कलर का बनाना चाहते हैं तो एक का भी बना सकते हैं। ये सारे पीसेस मैंने अलग अलग कलर के लिए हैं। कोई मैंने पीस इस तरह से भी ले लिया है, जैसे एक ही कलर के यहाँ पर लगाए हैं, और कुछ मैंने मल्टी कलर के, जैसे अभी आपको बताया एक अलग कलर है और एक अलग कलर है, इस तरह से भी बनाए हैं। तो किसी भी तरह हम बना सकते हैं इनको, डिज़ाइन बन जाएगा। सारे पीसेस बन गए हैं। अब इनको अरेंज करना है। तो सबसे पहले ये पीस ऐसे लगाएंगे, इसको मैंने इस तरह से लगाया है। अब ये पीस है, ये हमारा जैसे ये वाइट आए हैं यहाँ पर, यहाँ पर कलर वाले आए हैं। अब कलर वाले हमें यहाँ पर ले आने हैं और वाइट ऐसे रखने हैं दूसरे पीस में। तीसरा पीस इसी तरह लगेगा। यहाँ पर कलर कॉम्बिनेशन आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। अब यहाँ पर कलर वाला है, यहाँ पर हमें वाइट इसके साथ ऐसे लेना है और यहाँ पर ये हमें इस तरह से लेना है। ये एक वाइट आना चाहिए और एक ये आना चाहिए। बहुत ही फास्ट बनता है ये डिज़ाइन। बस एक ब्लॉक बनाना है और इसी तरह हमें ज्वाइन करते जाना है। ये तीसरी लाइन है, तो यहाँ वाइट है, यहाँ कलर वाला आ जाएगा। इसी तरह हमें कलर को सेट करते हुए यहाँ पर पीसेस को लगाते जाना है। तो यहाँ पर मैंने नाइन पीस लगा दिए हैं। अब आप चाहे तो इसी तरह के ये पीस बना बना लें बहुत सारे, और आगे आगे जितना बड़ा डिज़ाइन चाहिए उतने पीसेस बना के आप इसी तरह ज्वाइन करते जाएं तो हमारा ये डिज़ाइन रेडी हो जाएगा। अब इनको हमें सिलना है, तो ये लाइन है, ये इसके साथ सिलेंगे और ये इसके साथ सिलेंगे। इसी तरह दूसरी लाइन सिलनी है और इसी तरह तीसरी लाइन सिलेंगे। सारे पीसेस सिल दिए हैं। यहाँ पर प्रेस कर लेनी है, एकदम अच्छे से सिलाइयों को बिठा लेंगे प्रेस करके।
इसके बाद ये पीसेस इस पीस के साथ ज्वाइन करेंगे और ये पीस इस पीस के साथ ज्वाइन करेंगे। सारे पीस सिल देंगे। सारे पीसेस सिल दिए हैं। अब यहाँ पर प्रेस कर देनी है। तो इस तरह से हमें सिलाई पे पहले प्रेस करनी है, उसके बाद ऐसे टर्न करके इस तरह से प्रेस कर लेनी है। इस साइड में भी ऐसे ही करेंगे और यहाँ पर एकदम अच्छे से सिलाई को बिठाते हुए प्रेस कर लेंगे। अब देखिए सारा डिज़ाइन हमारा रेडी हो गया है बनके। तो इतने मेजरमेंट में बना है ये, यहाँ से सोलह इंच है और यहाँ से भी सोलह इंच है। सोलह बाई सोलह का ये कुशन कवर बन जाएगा। अगर आपको थोड़ा बड़ा करना है तो साइडों में दो दो इंच की पट्टी दे देंगे चारों ओर, तो ये बड़ा हो जाएगा। और इसके बाद अगर आपको कोई और डिज़ाइन बनाना है इसका, तो आप इसी तरह के, जैसे ये पीस मैंने बनाया है, इसी तरह के बहुत सारे पीसेस कट कर लें और आगे आगे ज्वाइन करते जाएं, तो बहुत ही प्यारी हमारी एक बेडशीट या कोई भी डिज़ाइन आपका बन के रेडी हो जाएगा। एक कलर दो कलर में बनाना है तो भी हमारा बन जाएगा, मल्टी कलर बनाना है तो भी हमारा बन जाएगा। ये डिज़ाइन आपको कैसा लगा? डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। तो चलिए मिलते हैं अगले इसी तरह के नए वीडियो के साथ।